Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ skin glowing tip. Dead skin को रिमूव करेगा एंड डार्कनेस को एंड डलनेस को, और जो धूप की वजह से आपका स्किन काला पड़ जाता है, डार्क स्पॉट्स को रिमूव करके स्किन को ग्लोइंग, हेल्दी एंड सॉफ्ट बनाएगा। एंड जो चमक होती है, साइन जो चली गई रहती है, वो वापस लाएगा आपकी स्किन में। तो बहुत ही अच्छा फेस पैक है। और ये देखिए, हाथों में, फुल बॉडी में इसको आप अप्लाई कर सकते हो। फुल बॉडी वाइटनिंग के लिए काफ़ी अच्छा है और Anti ageing के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए बताते हैं किस तरीके से आपको ये यूज़ करना है और क्या क्या मिलाना है इसमें, और इस तरीके का ग्लोइंग स्किन पा सकते हो।
तो फ्रेंड्स, ये फेस पैक बनाने के लिए आपको चाहिए कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी बहुत ज़्यादा ग्लो देने में आपके चेहरे को और डर्ट निकालने के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। डेड स्किन को रिमूव करता है, शहद आपके स्किन को सॉफ्ट बनाता है, ग्लोइंग बनाता है और ड्राई स्किन के लिए बेस्ट रहता है और बहुत ज़्यादा मुलायम करता है आपकी स्किन को। तो आप ये शहद लेना है, कॉफ़ी लेना है, बेसन आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आप फेस वॉश की जगह पे डेली बेस में बेसन यूज़ करते हैं तो आपका स्किन धीरे धीरे फेयर होने लग जाएगा एंड ग्लोइंग होने लग जाएगा। जितने भी डेड स्किन है वो रिमूव हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपको बेसन लेना है। बेसन को आपको लेना है 1 से 2 चम्मच, जितना भी आपको बॉडी पे यूज़ करना है उस हिसाब से। तो मैं अपने फेस पे भी यूज़ करूँगी एंड नहाने के टाइम पे फुल बॉडी पे यूज़ करने वाली हूँ। तो मैं थोड़ा ज़्यादा ले रही हूँ, 4 से 5 चम्मच। ओके, उसके बाद आपको लेना है हल्दी। हल्दी के बारे में तो सभी जानते हैं आपके स्किन के लिए कितना ज़्यादा अच्छा होता है हल्दी। बट हल्दी, Simple हल्दी आप यूज़ नहीं कर सकते हो क्योंकि उससे आपका जो स्किन है वो येलो कलर में दिखने लगता है। तो इसलिए आप किसी तो फेस पैक के साथ हल्दी को मिक्स कर लीजिए। हल्दी का आपको लेना है आधा चम्मच, अगर आप इतना प्रोडक्ट बना रहे हो तो। ओके, कस्तूरी हल्दी मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा, और नहीं मिले तो आप जो खाने में यूज करते हो वो भी यूज कर सकते हो। तो कॉफ़ी का मैंने ये वाला छोटा वाला पैक लिया था, 2 रुपये में ये मुझे मिल गया था। और इसका मैं पूरा डाल दे रही हूँ। अच्छे से मिक्स करेंगे, बहुत ही अच्छा ग्लो आने वाला है। रक्षाबंधन पे आप इस तरीके से अपनी स्किन को ग्लोइंग, सॉफ्ट, स्मूथ बना सकते हो। और मुझे ये कमेंट भी आया था कि मैम स्किन बहुत ज़्यादा डल हो रही है, इसकी ग्लोइंग के लिए कुछ बताइए। तो ये बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा, तो आप इसको यूज़ करिएगा। एंड शहद लेना है नेक्स्ट। मैंने यहाँ पे जो शहद लिया है वो डाबर का है, आपके पास जो अवेलेबल हो वो आप ले सकते हो। तो इतना सा मैंने शहद लिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो लेना है आपको कच्चा दूध। कच्चा दूध नहीं है तो आप वो भी ले सकते हो, गर्म किया हुआ, बट कच्चा रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं है तो भी चलेगा। अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे चम्मच की मदद से। अच्छे से मिक्स करना है धीरे धीरे करके।
जितना भी इसमें जैसे गांठ वगैरह नहीं रहना चाहिए बेसन का, बिल्कुल अच्छे से स्मूथ पेस्ट एकदम बना देना है, सॉफ्ट, और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एक बार आप ट्राई करोगे फिर बताओगे इसका रिजल्ट। रिजल्ट आपको खुद ब खुद देखने को मिलेगा, फर्स्ट यूज से ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा इसका। अगर आपको नींबू से प्रॉब्लम नहीं है, जैसे कई लोगों को नींबू सूट नहीं करता है, इसलिए मैंने नींबू डालने के लिए इसमें नहीं बताया है, बट अगर आपको नींबू सूट करता है तो आप नींबू भी ऐड कर लीजिएगा, वो आपकी स्किन पे ब्लीचिंग का काम करेगा। बहुत अच्छा सा पेस्ट यहाँ पे बन के रेडी हो गया है। अब इसको अप्लाई कैसे करना है चलिए वो भी बता देती हूँ। पिछली बार भी बताया था बट वो थोड़ा सा कॉफ़ी पाउडर मेरा उसमें अच्छा नहीं था, फिर भी उसने भी बहुत अच्छा वर्क किया था। लेकिन आज का तो कमाल का पैक बनने वाला है और आपकी स्किन का जितना भी प्रॉब्लम है, डलनेस है, डार्कनेस है, सब चीज़ों को रिमूव करेगा और अंदर से ग्लो देगा। और सबसे पहली बात तो अगर आप स्किन में ग्लो चाहते हो, हेयर को अच्छा करना चाहते हो, तो आप पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए। आप अंदर से हेल्दी रहोगे तो ही ऊपर से भी आपकी स्किन एंड हेयर हेल्दी रहेंगे। ओके, तो चलिए अप्लाई करके दिखाते हैं कैसे अप्लाई करना है इसको।
तो ये फेस पैक है, इसको कैसे अप्लाई करना है चलिए वो बताती हूँ मैं। तो मैं इसको हाथों की मदद से अप्लाई कर रही हूँ, आप चाहो तो वो भी ले सकते हो ब्रश। अभी मैं नहाने जा रही थी तो मैंने बोला सोचा ये फेस पैक भी आपको बता दूँ कैसे यूज करना है, क्या क्या इसका फ़ायदा है। बहुत ही अच्छा है, जितना भी डार्कनेस है, डलनेस है, और सबसे अच्छी बात कि आप इसको आइज़ के आसपास भी लगा सकते हो, जिससे कि आपके डार्क सर्कल की प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी। और हाँ, मेरे पास विटामिन ई की कैप्सूल भी नहीं है। विटामिन ई की कैप्सूल आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा, कोई कैसी भी स्किन हो विटामिन ई की कैप्सूल ऐड कर लेनी है, उससे बहुत अच्छा ग्लो आएगा। और ड्राई स्किन है तब तो आपको पक्का यूज़ करना है विटामिन ई की कैप्सूल। मेरी भी ड्राई स्किन है बट मेरी विटामिन ई की कैप्सूल अभी ख़त्म हो रखी है। इसको रखना है आपको चेहरे पे जब तक ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए तब तक। आप इसको लगा के हवा में भी बैठ सकते हो, जिससे कि ये अच्छे से ड्राई हो जाए। कभी भी फेस पैक आप अप्लाई कर रहे हो तो इस तरीके से ऊपर की तरफ अप्लाई करना है, नीचे की तरफ नहीं अप्लाई करना है, क्योंकि ऊपर की तरफ अप्लाई करोगे तो जो आपकी फाइन लाइन्स हैं, रिंकल्स हैं, वो रिमूव होंगे और एजिंग को कंट्रोल करेगा। नीचे की तरफ ये अप्लाई करोगे तो आपकी जो स्किन है वो नीचे को लटक जाएगी और एजिंग ज़्यादा दिखने लग जाएगी।
कोई भी प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो तो आपको अपने गर्दन को बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि हमारे फेस के साथ साथ हमारा गर्दन भी उतना ही डल होता है, ड्राई होता है एंड जैसे डेड स्किन आती है स्किन पे, फेस पे, वैसे ही गर्दन पे आती है। तो इसको हम लोग रखेंगे जब तक ये सूख ना जाए अच्छे से। अच्छे से फेस पे अप्लाई कर लिया है। अब मैं इसको सूखने दूंगी। सूखने के बाद इसको नॉर्मल पानी से वॉश करना है एंड क्या रिजल्ट आता है वो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। जो बचा हुआ फेस पैक है इसको मैं नहाते टाइम यूज करूँगी। जैसे अपने हाथों पे, चेस्ट, गर्दन पे, पीठ पे, कहीं भी आप अप्लाई कर सकते हो। पैरों पे, जैसे पैर के जो पंजे होते हैं, जैसे ये हाथ हो गया, ऐसे पैर का जो है उस पर वो अक्सर डार्कनेस आ जाती है, डलनेस आ जाती है, उस पर भी आप अप्लाई कर सकते हो और अपने पैरों को भी गोरा, सॉफ्ट, स्मूथ बना सकते हो। तो क्या क्या चीज़ें यूज़ करनी है, कैसे अप्लाई करनी है, सब कुछ क्लियर हो गया होगा। तो चलिए फाइनल रिजल्ट बताते हैं आप लोगों को। इस फेस पैक का फुल वीडियो, फुल डिटेल मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो चुका है। जिसकी भी स्किन में डार्कनेस है, डलनेस है, ड्राई हो रही है, स्किन डैमेज हो रही है, जिसका भी स्किन एजिंग आ रही है और अपने स्किन को दोबारा से ग्लोइंग, सॉफ्ट, स्मूथ, हेल्दी बनाना चाहते हो तो ये फेस पैक है आप लोगों के लिए। तो आप जाके ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस फेस पैक को एंड जाके देख लीजिए Preet Tiwari चैनल में पूरा डिटेल में एक एक चीज़ बताई हुई है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे बनाना है, क्या क्या चीज़ें यूज़ की हुई हैं। जल्दी से जाइए, जिनको भी डेड स्किन वगैरह स्किन पे आ रहा है, सांवला हो रहा है, स्किन ग्लो नहीं कर रहा है, उन सब चीज़ों के लिए एक फेस पैक से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और पहले यूज से ही आपको रिजल्ट दिखेगा। Thanks for watching. तो फ्रेंड्स, जस्ट मैं अभी नहा के आई हूँ और मेरे फेस पे काफ़ी अच्छा सा ग्लो दिख रहा है मुझे। तो आपको कैसा लगा रिजल्ट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। फुल बॉडी के लिए मैंने कोई साबुन, कोई फेस वॉश यूज़ नहीं किया और इसी प्रोडक्ट को यूज़ किया था। काफ़ी सॉफ्ट लग रहा है, काफ़ी ग्लोइंग लग रहा है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको और फाइनल रिजल्ट आप लोग के सामने है। तो फर्स्ट यूज से ही आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और भी कोई टिप्स चाहिए जो आपकी स्किन और Hair care से related and beauty parlour course से रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर लेकर आता हूँ। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद जो रिजल्ट आए वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।